अब देखते हैं bitwise operators, bitwise जो है वो हमारे किसी भी integer type पे हम use कर सकते, integer type कौन से थे, long, integer, short, character and byte, तो इन सारों पे हम अपने bitwise operator को use कर सकते, अब bitwise operator कौन से वो देख लेते हैं, तो bitwise operator में सबसे पहले आता है bitwise end, इसका symbol ये है, फिर bitwise और ये जो है bitwise exclusive और ये जो है left shift और ये जो है वो right shift, left shift अगर easily याद रखना हो तो एक less than का symbol और उसके साथ दूसरा less than का symbol, right shift को अगर याद रखना हो तो दो greater than के symbol, ये easily याद हो रह जाएंगे, अगर आपको थोड़ा सा भी bitwise operator को अच्छे से याद रखना है, तो आपको पहले end और और exclusive और कैसे work करता है वो पता होना चाहिए, उसके लिए हम यहाँ पे देखते हैं, कि bitwise operators जो है, वो bit पे perform करते हैं, right, bitwise operator में क्या होता है, पहले तो bits हो होगा, वो उन्हीं bits पे हमें करना होगा, right, और ये operation जो होगा, वो bit by bit perform होगा, right, अभी assume कर लेते हैं, A की value है 60 और B की value है 13, तो हमें इसका binary ऐसे मिलेगा, A की value क्या है, 16, तो इसका binary हमें मिलेगा 00, 11, 11, 00, right, और B का binary हमें मिलेगा 13 है, तो इसका binary बनता है, 4 x 0, double x 1, 0 और 1, अभी देखो, end मतलब multiplication होगा, और मतलब summation और exclusive और मतलब addition, right, बट एक difference है, हम देखते हैं, अब देखो, multiplication मतलब की हमको दो number को multiply करना है, अब हम देखते हैं, A और B, दोनों को multiply करें, तो यहां last में से देखते हैं, 0 को 1 से multiply करो, तो क्या होगा, 0 हो जाएगा, इसलिए हमें यहां पे मिला 0, हम राइट एंड साइड से देखना स्टार्ट कर रहें, अब 0 को 0 से multiply किया, तो answer मिला 0, बट अगर 1 को 1 से multiply करो, तो क्या मिलेगा, 1, इसलिए हमें मिला 1, बट अभी और एक बार 1 को 1 से multiply किया, तो हमें मिला 1, next, 1 को 0 से multiply करो, तो 0, अगें 1 को 0 से multiply करो, तो 0, अभी आगे दो बार ही 0, 0 है, 0 को 0 से multiply करेंगे, तो 0 मिलेगा, इसलिए, A multiply B, या फिर A bitwise B, हमें क्या मिला, 4 time 0, double time 1, double time 0, अब हम देखते हैं, A bitwise और B, अब और के अंदर क्या होगा, addition होगा, बट यहां पे भी एक लोजिक है, जो मैं आपको बताती हूँ, अब देखो, 0 प्लस 1, राइट एंड साइड से देखना आप, तो 0 प्लस 1, अभी एक ह बार 1 आएगा ना, तो आपको लिखना है 1, बट अगर दो बारी 1 आता है, तो आपको क्या लिखना है, 1, राइट, देखो, 0 प्लस 1, जिरो के अंदर 1 एड करेंगे, तो क्या मिलेगा, 1, 0 प्लस 0 is equal to 0, एक्चुली में, 1 प्लस 1 is equal to 10, बट हम यहां पे लिखेंगे, 1 प्लस 1 is equal to 1, नेक्स्ट 1 प्लस 1, अगेन is equal to 1, वैसे ही, डबल टाइम 1 है, तो क्या मिलेगा, डबल टाइम 1, और 0 में 0 एड करो, तो 0 ही मिलता है, अब एक्स्क्लूजीव और, यहां पे लोजिक थोड़ा चेंज है, एक्स्क्लूजीव और के अंदर, अगर दो बारी 1 आता है, तो आपको लिखना है, 0, जिए एक बारी 1 हो, तो आपको 1 ही लिखना है, बट अगर दो बारी 1 आता है, तो आपको लिखना है, 0, जैसे कि राइट हैंड से स्टार्ट करें, 0 प्लस 1 is equal to 1, बट 0 प्लस 0 is equal to 0, नाव दो बारी 1 आया, 1 प्लस 1, मतलब हमने लिखना है, 0, सेम, 1 प्लस 1, तो हमें लिखना है, 0, अब इस सिंगल बारी 1 है, तो यहाँ पे आपको मिलेगा, 1, 1, और 0 प्लस 0, तो 0 ही होता है, राइट, अब हम bitwise operator का प्रोग्राम करके दिखते हैं, उसके अंदर हम पहले लेते हैं, left और right shift bitwise operator, सो सबसे पहले उसके लिए एक class लेते हैं, that is class bit, right, क्योंकि यह bitwise operator है, तो हम ज्यादा तर ऐसे ही नाम रखेंगे, जैसे कि हमें पता चले जाए, ठीके, अब main method लेते हैं, अब main method के बाद हमने लिया, integer x is equal to 10, y is equal to 40, अब हमें क्या करना है, इसको पहले left shift और right shift कराना है, ठीके, so, integer answer is equal to x, अभी यह left shift का symbol है, ठीके, हमें क्या करना है, इसे दो position left shift कराना है, right, so, पहले हम यह print कराते हैं, कि x की value before shift और after shift क्या हो जाती है, तो system.out.println before left shift, x की value क्या मिलेगी हमें, 10, अब system.out.println after left shift, मतलब कि एक बार हम क्या कर रहे है, पहले exact value रख रहे है, और दूसरी बार हम यह print करा रहे है, कि actually में shift कर करने के बाद के answer मिलेगा, ठीक है, so, अब यह किसमे store हो रहा है, answer name के variable के अंदर, तो हमने ले लिया यहाँ पे answer, now, answer is equal to y, right shift और 2, अब यह दो अब क्या लिख रहे है, integer position, मतलब कि हमें कितना shift कराना है, कितनी position तक shift कराना है, ठीक है, so, यहाँ पे भी same, system.out.println before right shift, y की value प्रिंट कराते है, और system.out.println after shift, जो answer में store हो रहा है, ठीक है, अब हम इसे save करते है, bit.java से, now, अब compile करके देखते है, कि actually कैसे work करता है, so, java c, bit.java, अब java bit, तो अब देखे, before left shift, हमारे पास value क्या थी, 10, अब हमने 2 position shift करा है, मतलब 20 और 30, तो हमें कहां पे जाके मि 40, तो अब left shift 2 position की याता हमें मिल गया 40, same manner, before right shift y की value क्या है, अब यहां पे देखे लेते है, कि y की value है 40, अब हमें क्या करना इसे 2 position right shift कराना है, तो 30, 20, तो अब हमें क्या मिलेगा, यहां पे 10, तो यह हुआ हमारा left और right shift bitwise operation.